प्यारे दोस्तों आज हम आपको एक नान बाई और एक मचली का वाक्या सुनाने वाले हैं मचली के पेड़ से ऐसा क्या निकला जिसे देख करके आप भी हैरान रह जाएंगे तो आप इस वीडियो को प्रा आखरी तक देखते रहें और आप से एक छोटी सी रिक्वेश्ट है के आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें प्यारे दोस्तों इरान के एक बादशा की आदत थी वो रात को भेस बदल कर निकल जाता ताकि अपने रियाया के हालात मालुम कर सके लोंगों के हालात को देख सके के कौन खुस है और कौन परेशान एक रात बादशा फकीराना लिबास पहन कर महल से निकला और बाजारों मे घुमता फिरता एक नान भाई की दुकान के करीब से गुजरा दुकान के अंदर रोशनी आ रही थी बादशाने चुपके से अंदर जाका तो क्या देखता है नान भाई मुसले पर बैठा दुआ मांग रहा है उसकी आखों से आसू जारी है और वो कह रहा है ए मेरे तू ही हमारा पैदा करने वाला है तू ही हमें पालने वाला है हमें हर दम तेरा ही आसरा है तुझ पर ही भरोसा है के तू बड़ा कादिरो मुतलग है तू हिकमत वाला है तू जो चाहता है वही होता है हम तेरे हुकम के आगे गर्दन चुकाते हैं और तेरी रजा में राजी नान बाई बार बार यही अलफाज दोरा रहा था बादशा उसकी हालत देकर नहायत हैरान हुआ और दिल में कहने लगा कि खुदा का ऐसा वफदार और अबादत गुजार बंदा मैंने अपनी रियाया में आज तक नहीं देखा मगर सवाल यह है जो अलफाज ये नान बाई अपने मुझ से निकाल रहा है क्या उन पर ये अमल भी करता है और मुझे चाहिए कि इसका इंतहान लूँ और देखों कि वो किस कदर खुदा पर भरोसा करने वाला है अगर ये इस इंतहान में पास हो गया तो मैं इसकी वो इज़त अफजाई करूंगा कि तमाम रियाया मे आज तक किसी की ना हुई होगी ये सोचकर बादशा ने दुकान का दर्वाजा खटखटाया तो नान बाई ने मुसल्ला तै किया और उटकर देखा जैसे कि हम पहले ही बता चुके हैं कि बादशा उस वक्त फकीर के वेस में था लेहाजा नान बाई ने बड़ी नर्मी से और क्या चाहिए तो बादशा ने कहा मिया नान बाई हम फकीर हैं अभी अभी तुम्हारे शहर में दाखिल हुए हैं हमें खाने को रोटी दे दो लेकिन रोटी की कीमत अदा करने के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं हाँ हम ये अंगूठी तुमें देते हैं इसे बतार अम और फकीर को दे दिया और फकीर रोटी लेकर दुआएं देता हुआ वहां से चला गया नान बाई ने फकीर के सामने ही वो अंगूठी अपने रिजगार वाले संदोक में बेपरवाही के साथ डाल दी अगले दिन सुबा होते ही बादशा ने वजीर को हुकम दिया कि फला म महनले में एक नान बाई की दुकान है दुकान पर जाओ और उसके रेजगारी वाले संदोक में हमारी अंगूठी रखी है किसी तरकीब के साथ उसे निकाल करके लाओ और हाँ खबरदार उस नान बाई को इसके बारे में कोई शको सूबा ना हो के अंगूठी कहां गई है बादशा का हुकम सुनकर वजीर ने दो सिपाहियों को साथ लिया और उस बजार में जा पहुचा जहां नान बाई की दुकान थी उसने दुकानदारों के आसपास देखना शुरू कर दिया और कहा कि हमें ये इल्म हुआ है कि बाज दुकानदारों के बाट दुरुस्त नह वजीर ने कहा मिया नान बाई तुम्हारा वो तराजू कहा है जिसमें तुम आटा तौलते हो नान बाई ने जवाब दिया वो तराजू तो दुकान के पिछले हिस्से में रखे हैं मैं अभी हाजिर करता हूँ ये कहकर जैसे ही नान बाई पिछले हिस्से में गया तो वजीर वजीर ने फुर्ती से नानबाई की रेज़दार वाला संदूक खोल करके बादशा की अंगूठी उसमें से निकाल ली और अपनी जेब में रख ली इतने में नानबाई तराजू लेकर आया वजीर ने यूँ ही सरकसी तोर पर तराजू को दे की तुम्हारे बाट और करके लाओ नानबाई उसी वक्त बादशा के सामने हाजिर हुआ और ये देख करके हैरान रहे गया कि ये तो वही सक्स है जो पिछली रात फकीर के वेस में मेरे पास आया था बादशा ने कहा मिया नानबाई माफ कर देना पिछली रात हम वेस बदल कर तुम्हारे पास आय और रोटी के बदले में अपनी अंगूठी गिर्वी रख कर चले गये थें अब महरबानी करके अपनी रोटी की कीमत ले लो और हमारी अंगूठी वापस कर दो ये सुनकर नान बाई भागा भागा अपनी दुकान में गया और रेज़दार वाला संदूग को खोल कर देखा तो उसमें से अंगूठी गायब थी और वो उल्टे कदम वापस आया और बादसा से अर्ज़ करने लगा जहां पना वो अंगूठी आपके सामने मैंने उस संदूग में डाली थी लेकिन मालूम होता है कि कोई चोर ने उसे चुरा लिया मैं आपके सामने हाजिर हूँ जो स देखो मैं तुमको दस दिन का वक्त देता हूँ दस दिन के अंदर मेरी अंगूठी पेश कर दो अपनी रोटी की कीमत ले लो अगर इस मुद्द तक तुम अंगूठी पेश करने से कासिर रहे तो तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा अब तुम यहां से जा सकते हो नान ब पेश कर दूँगा यह कहकर नान बाई ने सलाम किया और वहां से रुकसत हो गया बादशा को उसके इत्मिनान और सुकून पर अजब ताजब था वो सोचने लगा के अंगूठी तो मैंने अपनी उंगली में पहन रखी है फिर दस दिन के अंदर ये बेवकूफ मेरी अंग गुजर गया नान बाई ने अभी तक अंगूठी पेश नहीं की थी नववे दिन बादशा ने सिकार का इरादा किया और जंगल में निकल गया और एक हीरन के पीछे अपना घोडा दोडा दिया वो हीरन भागता हुआ दरिया की तरफ चला गया बादशा ने उस हीरन का पी दरिया से बाहर निकला और किनारे पर आया बादशा के हाथ कीचड से भर गय थें किनारे पर बैट कर वो हाथ धोने लगा तो क्या देखता है कि वही अंगूठी उसकी उंगली से गायब थी शायद वो दरिया में गिर गई होगी बादशा को भला ऐसी अंगूठी की क्या परवा हो सकती है उसके खजाने में हजारो एक से बढ़कर एक अंगुठियां मौजूद थी दरिया के उसी किनारे पर कुछ दूर पर एक गरेब मचवारा जाल लगा कर सुबा से बैठा हुआ था अभी तक कोई मश्री नहीं फसी वो दिल में कह रहा था अगर खाली हाथ गय और वो खुश हो गया के आज तो बहुत बड़ी मचली फसी है जब जाल दरिया से बाहर निकाला तो उसमें दो बड़ी बड़ी मचलियां तडप रही थी मचवारों की खुसी का कोई ठिकाना ना रहा उसने सोचा की मचलियों की अच्छी कीमत मिलेगी और वो उस मचली को बजार में ले गया जब वो ताजा मचली ले लो ये आवाज लगाता हुआ बजार में पहुँचा तो नानबाई के कान में मचवारे की आवाज आई उसने अपनी बीवी से कहा अरे ओो नेक बक्त मचली खाए कितने दिन हो गये हैं जड़ा जाकर इस से मचली तो खरीद ल तो उसकी बीवी ने जुजला कर कहा आड़ दिन गुजर चुके हैं और बादशा की अंगूठी अभी तक नहीं मिली दो दिन के बाद जलात तुम्हारा सर कलम कर देगा और तुम्हें खाने की सूज रही है बीवी की बात सुनकर नान बाई ने कहा अरे ओ नेक बक्त अल्ला पर भरोसा रखो अगर मेरी जिंदगी बाकी है तो अंगूठी जरूर मिलेगी दुनिया की कोई ताकत मेरा सर नहीं कलम कर सकती फिर उसकी बीवी ने मच्वारे को आवाज दी और उससे दोनों मचलियां खरीद ली वो मचलियां वो बावर्ची खाने में ले गई उन्हें एक तकते पर रख कर छूरी से साफ करने लगी जैसे ही उसने पहली मचली को साफ किया उसके बाद दूसरी मचली का पेट चीरा तो उसमें से एक चमकदार चीज बाहर निकल पड़ी बीवी ने उठा कर देखा तो ये सोने की एक खुबसूरत अंगूठी थी जिसके बीच म हीरा जगमगा रहा था अंगूठी देख कर वो चिलाई जरा जल्दी से आना जरा देखो सही मचली के पेट में क्या चीज निकली है नान बाई ने बीवी के चिलाने की अवास सुनी तो दोड़ा दोड़ा वहां पर आया बीवी ने उसे अंगूठी दिखाई तो नान थी वो फौरन सजदे में गिर पड़ा और देर तक रो रो कर खुदा का शुक्र अदा करता रहा फिर नान बाई उसी वक्त शाही महल की तरफ रवाना हुआ और बादशा को अपना आमद इत्तिला कराई बादशा ने उसे आने की इजाज़त दे दी नान बाई बाई बाद जोड़कर अदब से खड़ा हो गया उसे देख करके बादशा ने कहा जो महलत हमने तुम्हें दी थी उसके खत्म होने में अभी दो दिन बाकी है मालूम होता है के हमारी अंगुठी तुम तलास नहीं कर सके और मजीद महलत लेने के लिए आए हो लेकिन अब तुम्हें एक बादशा ने अंगुठी पर नजर डाली तो हैरस से उचल पड़ा वो बार बार अंगुठी को उलट पलट कर देखता रहा और हैरान होता रहा ये वही अंगुठी है जो दरिया में गिरी थी या कोई और है लेकिन नहीं ये उसी की अंगुठी है बादशा ने कहा खुदा सुनकर अब नानबाई भी हैरान हुआ उसने अदब से कहा मैं समझ नहीं पाया जा पनहा आप क्या फर्मा रहे हैं अंगूठी तो मेरे संदोग से गुम हुई थी नहीं नहीं बादशा ने कहा हमने तुम्हारा इम्तिहान लेने के लिए अपने वजीर को तुम्हारे दुकान पर भेजा था और वो अंगूठी संदोग से निकाल ली गई थी और तुम्हें इसका कोई इल्म नहीं हो सका था हम देखना चाहते थें कि तुम खुदा पर किस तरह से इमान और भरोसा का ऐलान कर रहे हो क्या वो सच है या जूट लेकिन अब इस अंगूठी के मिलने से दर्या के किनारे उसके घोडे को ठोकर लगी और वो दर्या में जागिरा इस दोरान अंगूठी निकल कर उसके दर्या में जागिरी जिसका मिलना मुहाल ही नहीं ना मुम्किन था लेकिन बेशक खुदा हर से पर कौदिर है तब नानबाई ने बादशा को बताया अभी थो पर नानबाई को अपने बराबर तक्त पर बिठाया उसे इनाम इकराम से नवाजा कुछ मुदत के बाद बादशा को पता चला ये नानबाई कुरान और हदीश का बहुत बड़ा आलिम भी है बादशा ने उसे अपने मुलक का सबसे बड़ा काजी बना दिया प्यारे दोस लोंगों तक शेयर कर दें मिलते हैं तब तक के लिए अल्ला हाफिज